सब्सक्वले ग्रिड के तमाम जनता जनातन का आभाद, सुक्रिया, आदाब, जोहार, नमस्कार आज अपने ग्रिड के सलाडले पेटे को जो दुलार प्यार मिला वो कहीं न कहीं अप्रतीम, अभुद्पुरो अविश्वस निया बहुत प्यार मिला सायद जारखंड के कालखंड में किसी जन नेता को अलग जारखंड होने के बाद कितना प्यार मिला हुआ किसलिए मैं कहा रहा है, मैं अपनी बड़ा ही नहीं करता हूँ मैं अजक कई जगह से यह फौन आया कि हमने यहां घष्थि किया है यहां मननत मांगा है मैं इस बाबा से कहा है सभी धर्म सभी समुदाई के लोग अपनी अपनी आस्था के केंद्र में मेरे लिए फ्रार्थना किये हैं मेरे लिए इभादत किये हैं और मेरे लिए द्वाव मांगने का कारी किये हैं जो अभी तक तेलिकोन आ रहा है जो उनकी आस्ता है जिस रूप में उनकी आस्ता है तो ये कहीं नखें और विश्वस्निया एक ऐसा माहुल सायद ही कभी धारखंड के कालखंड में रहा होगा तो इसलिए सभी दलों का सर्व समाज का तो कि लोगों ने मुझे एक जात्त का नेता बनाने का जो कोशिस किया था उस पर जोड़तार तमाचा और प्रहार हुआ है और सभी दल सभी समाज सभी जाती धर्म के लोगों का मेरी और से तहे दिल से हरदाई की गहराई से मैं उनका आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने जाती धर्म से उपर उठकर इस लाड जान सभागे उठ सभी लोग पहुंची क्या फिड़ एक मिला आपको देखिए सबसे पहला बात तो कि आज दिन भर से अभी तक लगवाग अनुमानी था में तीन हजार लोगों से इतना लोगा लोगों की जन समावों में जाते हैं आते हैं लेकिन हमसे के वलाज मिलने के लिए और उनकी आखों में एक उमीद थी और वह उनका जो सारी धाचा था जो चेहरों को पड़ते हैं हमने बहुत सारी बूद को घुमा उस बूद से मैंने लोगों को देखने के बाद अनुमान लगा लिया कोन मुझे बोड़ देगा और कोन नहीं देगा तो फुल मिला क कराज उनके चेहरे का जो बनावट था उनके जो माथे की लकीर थी उनकी जो समाइल थी उससे असपष्ट है कि बहुत जोरदार तरीके से हम लोगों के पक्षे मर्तान हुआ है अभी भी कुछ लोग यह कर रहे हैं कि आप जातिवाद करते हैं लेकिन आपको तो आप समाज का भी बॉटल में लोगों ने बोट दिया है सब बुट को आप चेक कर लिजेगा और वकाइदा जब हमारा चुनाओ का नतीजा सामने आएगा हम बूत बाइजाएंगे और उस गाउं में बताएंगे किस गाउं में किस सम्वधाई का बहुल गाउं है कौन सा गाउं ब्रह अब किसका है यह साहर लिष्ट हम लोगों ने अपने इस लाटले बेटे को नेत्रूत देने का कारी किया समिक्षा बैठक में कुछ रिजल्ट आया आप लोगों कि नियुंतम रिजल्ट मांगा कि अब नियुंतम बताईए भोट क्या होगा हम लोगा धजल्ट की तिति में अच्छा अभी भी कुछ कार्यकरता यह का रहे कि अब हम लोगों को धमकी मिल रहा है और धमकी दे रहे हैं उनसे विनम्र प्राट्व्टनावा की लोगतंत्र जनादिश के संब्मान करें आप इतना दिन चुनाव लड़े हम लोगों ने कभी डिस्टर्ब नहीं किया है आ आपको जो चल कपड प्रपंच करना है आप कीजिये लेकिन सार्रेक जो आप उनले की धमकी की बात करते हैं उनसे आम उनको कहें दूर हैं क्या लगा एक तरफ एंडिय था दूसरे तरफ इंडिया था और आप एक साधारन सा लड़का चुनाव लड़े कहीं भी आपका मैन पूरी चर्चा हो रही है गिरीडी में पूरी जार्खन में हो रही है क्या बोलिए रगात देश्चार नेचर का गिप्टेट है इसे थोड़ी दो साल में कोई यहां तक आता है इसकी रजाबंदी है जिसने जहां को बनाया है वो चाहता था यह बंदा आगे आए यह सद के चुनाव तक आए हैं और तगड़े प्रट्यासिक्रों पर तगराने हम तो अपने आपको विजयता मानेंगे क्योंके पास किसी पास 26 दलो गड़ बंदा ने किसी पास 36 दलो गड़ बंदा ने यह बंदा अखेली है बस जनता क्या असिरवाद सखेल है तो हम तो हम इंडिपेंडेंट है आप आपके सो में मुदी जी आएं किनी के पास किनी के पास चिंपई जी आएं परधान मंतरी किसी के लिए मुख्य मंतरी आ रहे हैं और जराम मातों के पल जनता के असिरवाद से इसकार्ट पर फासन देके निकलाए विए तो उस हिसाब से उस दि हुखा के ऑफ गाति हो процесс फिर आपके से एक गांड़ी ने जो कीया था एक आजध किया था एक विर्शाइमिंग्रम ने जो कि लिए तो एक मिनद जो किया था करा में सहौट ев्यूख सरिर नहीं किस्ट रuo के मैं हम कैई एम एक आवलोजिये मैया Corps इसowegoरे मुतिवात अच्छ बिधान सावा में तुफान मचा देगा है कि तुफान भी मच रहा है कि किसी के साथ गर्वंधन की जैके आप अपने दम पर चुनाव लड़ेंगे उसके बाद जो हमारा शीट रहेगा और अगर परिस्थितियां आई तो हम जनता से जनाधिश मांगेंगे अच्छा तो और भी कई तरह के बाते सामने आ रही है कि आप इसको जिताने में उसको जिताने में लग गया है इसलिए कि मेरा भी मानना है कि जार्खंड की पिहां जो जार्खंड का फविश्य आने वाला एक नए दल के रूपे उसे तई करेगा और जो लोग आज हमारे साथ अच्छा प्रफर्मेंस होने जा रहा है बिल्कुल आप देख लेजिए यह बिल्डी लोग चभा का जो गोट आएगा वह आपको निश्य विधान सामें प्रफावड हो रहे बाने अजने दो अनिश्य आप टिकर नहीं दीजिए जिसको भी देना है वह आप कुछ मैंने पहले देजिए आभी से देजिए नहीं कोसिच दरी इने कि इस बाहर कम से कंप 5-4 दिन पहले टिकर पे अट गोशना हो और इसके लिए हम लोग पहले दो तीन नाम चार नाम प सथारा दूंगा लोग सभ लग सभ़ह का सभाव बीने गाहा जुदूरी को संधाफ तो युदी कि अध्योंग्न की छुना 벌्णा मॉना भाइक आक युद ऑट्रो शगूरमा पेशिक युद्दो शुभी नवी-शुल जीतने के बाद आपका क्या काम होगा और क्या मुमेंट है आगे का? वह तो ठीक है वह तो पॉलिटिकल होगा है जनता के लिए जिस उमीज से आपको भोड दिया जनता का दिल कैसे जीतियागा कि यह मैं रोड नाला तो कहाते है कि वह एक मुख्या भी बनाता है तो फिर आप भी वही काम करने जा रहे कि कुछ और भी प्लानिंग है वाइज हम लोग कुछ बड़ा कारी करें बड़ते गिधान सवाज बड़ा बड़ा कुछ कारी होगा कुछ अधिक कारी होगा जोग जोग तक अब तक आया नहीं है अधिक करें जन्ता के बीच बैट होगा अधिक कुछ लोग लिख रहे हैं कि जैराम का मैजिक गिरिडी में यह अबद तुकुर है ऐसा नहीं है इतिहां से कटाने फिर कभी होगा की नहीं होगा तेकने के दल्यों में द्वार के लिए जो इस जुनून था अबद तुकुर घजब कमा हो अबच्चे बूड है जैराम सिलिंडर बारो नंबर एक दो तीन चार पांचे साथ नो दस गारा बारा बारा में दवा दिए कि अबद तुकुर कर चया और जिसे आपके अट प्रत्यासी मैदान में थे क्या लग राक कि उस तरह से केंदर में मोडी भावे के नाम को ये लेकर घोट गया है क्योंकि जो परत्यासी है वह कही ना कि अंदोलन में कभी नहीं थे दोचार थे हैं बाकि अंदोलन में नहीं थे लेकिन पढ़े लिखे थे और राजनती और अंदोलन में तो अलग विशे हो जाता है तो ये 100 क्या शंदेस हाकरी ? संदेश यहीं कि अब विधान सवाक की तैयर जोर सकी भी ताकि राज्जी को जो लुटने की सिती बन रही है 50 सालों में याकराज कत्म हो जाएगा ऐसे लोगी करजें में चला जाएगा जो कुझीपती समंत्रवादी वेवस्था को पूरे तरह कायम कर देंगे तो इसे अच् कि अधिवक्ताओं से मिल रहा थे उनका स्टेट्मेंट था कि आपको भस्था चार आप ही खतम कर पाई यह सच्चा ही है दो तीन ब्लॉक में भी चर्चा हो गया है यह लड़का आएगा तो बड़ा दिक्कत करें दो तीन ब्लॉक में चर्चा हुआ है यह आएगा तो जब यह कुछ नहीं है इतना सहांसी है और कुछ बन जाएगा ब्लॉक में धर्ना दे दिया और माइक पकड़ लिया तो हम लोग धूर के रख देगा यह ब्लॉक में चर्चा होगा कि आप लोग भी बढ़ावा दीजिए हम लोग किसी भी हाल में नहीं और एक चीज होगा अगर पार चलेकर पारस्तान पहाड तक की जो बिरासात है इसमें जरा महतों के नेत्रुत है यहां गड़बड़ी मत कीजिए तो क्या अबिजाज चुलुस का त्यारी शुरू हो गया है पुरा कॉन्फिडेंस हाई है मने आत्म विश्वास अती विश्वास नहीं है आत्म विश चुनाओ से पहले के चार दिन और चुनाओ वाला दिन नहीं है चुनाओ वाला दिन जब सब कुछ खत्म हो गया तो अपना धाबा में परकास दा के नेत्रुत में गया है और वहां भात रोटी है रोटी खाने वे जी आगे के क्या रोनेती है आगे विश्वास की पहने में कुछ लोग लिख रहें दुंका कब आ रहे है कल कहां आगे है अड़ सब्सक्राइला वाला दो कि एदों तो भीटाइला विश्वास के लिख रहे में दृटार ठक्राण को घ्टार वतितनी हैं रृटी 角प कीया है आगे ने च हैं दूसको बंज़सा वे idea जब बुजूर के पास पहुचा और कहा कि बाबा मुझे बहुत गुस्सा आता है। तो उसे बुजूर को वैक्ति ने कहा कि बच्चा जब भी तुमको गुस्सा आए तो यह लोगी कील है। तो उस लड़की न ऐसा किया, जब जब उसे गुस्सा आता था, वो एक नीम के पेड में एक कील मारता था। ऐसा तीस दिन तक चला। और जब तीस दिन उसमें लगा था कील मारा उस नीम के पेड में, तो क्या हुआ थी। जब तुमको गुस्सा आता था, तुमने उस पेड को चोट मारा, तो आटोमेटिकल तुम्हारा गुस्सा सालता था। तो किसी को चोट दिया ने गुस्सा सांत हो गया। लेकिन बदले में जब तुमको गुस्सा नहीं आया, तो तुमने माफी मांग लिया। ये पेड से के एक कील निकाल लिया। लेकिन इस करम में घटना घटा, कि उस पेड में तीस को छेद हो चुटा था। तो यहीं जीवन का साथ है। कोई किसे तुम कितना भी माफी मांगी। तो माफ भी कर देगा। लेकिन दिल में एक छाप छुट जाता। एक खाव छुट जाता उस पेड की तरह। कि जब कुस्टा था वह कीम मारता था। किछा नहीं आता था यह उखा लेता, लेकिन इस घटना में क्या हो पेंड के उसमें एक छेद हो गया था। तो बहुत सही लगण ऐसे काम किया तो उनसे यह ही कहेंगे कि तो इसा ही काम करो कि छेद ना हो। आप अमसे नजर मिला पाओ, जिसके पास जाना हो एंडिपेंडेंट जाओ, अगर आप किसी के पास रहके हमारी अलोचना करोगे तो अम गुरान भी मानें, लेकिन हमारे रसात रहके हमारे साथ दगा करोगे तो तकलीफ होगा, अच्छे चुनाओ के समय अधम आखरी वक्त जितनी अलोचनाई आपकी हुई हम जारकन में किसी नेता का नहीं देख पाएंगे, लेकिन हमारे तेखना हुगे अलोचनाई कीन होने की, जो आपके साध रहत थे, जनता ने मेरी अलोचना कभी ने की, इसलिए इनको मुहतोड जबाब मिला, इन नेताओं को, खसका जिला परिशत बालों को, इनको मुहतोड जबाब मिला, मुहतोड जबाब इसलिए मिला कि जनता ने मेरी अलोचना कभी ने की, मेरी अलोचना किसने की, बिरायक परतिन दिन, परखंड अध्याच ने, जिला परिशत ने, मोख्या पती ने, मोख्या देवर ने, तो भईया वो लो पर सबसेदान आलोचना भी किसी के भी तो जरम मतों की नो ड़ाउट जब कुछ लोग यह का रहे कि चुनाव जीतने के वाद आप आप आएंगे तो आपके का रहे ले जुमरा पहाड रहेगा कि पारसना पाड मे रहेगा नो डू जब रहेगा तो लोग कहा मिलेंगे पहाड पर चोदो कारिया लए उसके बाद अगर जोरत पड़ी तो उप कारिया लगा अराम से मिलेगा आपकी वी सुलब रहेंगे सरल रहेंगे अराम से बिएक कुछ लोग काने पार्टी कब दीजेगा जब सब को जनता ने किया तो पार्टी पी जनता देगी आपको इंतजार की क्याएं है कि क्या पें अप कि आपको जितना बेटा है सब सक्सेजबूल है आपकी कुतो लोग सक्सेजबूल है आपकी पतनी सक्सेबूल प्रवासी मजदूर अपना काम दाम छोड़कर खर्च करके धनबा मना घृडडी भोड़ देने के लिए आया आपको मदद भी किया वैसे मजदूरों के लिए क्या संदेज है उनको उमीद है बहुत आपसे अब दिखें उनके लिए हम अपना सरवस्च उने चाहओ करें उनके लिए हम लोग छोटे-चोटे उद्द्योगों पर चरचा करें लगों द्द्योग कुछ ऐसे चीजों का मैनुफेक्ट्चर और धेरे देरे दस पांच पांच पांदरों बीस की संख्याने प्रवास की जो कि अपना बन हो जागा संसादों पांच पर क्या बोली है कर दो दो मुस्तवी मुस्तवी से बिल्कुल गलत हो जाज कि किसी भी तरगार ख़़ी संपता को अपने इसमात पर लूपने नहीं है कि आध उनके कर रहा हो है को बांचल में जो कर दूब में उन कातलों का हिसाब लेने के लिए कुछ परिश्चतिया मेरा इंतर्व है